भयंकर से भयंकर जो बवासीर होती है ना दोस्तों, कई सालों से आपको परेशान कर रही है, उसके लिए आज मैं आपको एक साधारण सा उपाय बता रही हूँ। आपको इस उपाय को डेढ़ महीना तक लगातार आजमाना है दोस्तों। आप देखेंगे आपकी जो बवासीर की समस्या है ना, पूरी तरह से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बस आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। इस रेमेडी को आपको किस तरीके से बनाकर लेना है और किस टाइम आपको ये खाना है, इन सारी चीज़ों का आप ध्यान रखें और आप इसे अपना कर देखें, आपको सौ परसेंट लाभ मिलेगा बवासीर को ख़त्म करने के लिए। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको तीन चार उपाय बताऊंगी दोस्तों, उसमें से कोई भी दो उपाय आप कर लेना, आपकी जो बवासीर की समस्या है पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। तो सबसे पहला उपाय है हमारा दोस्तों ये, इसमें हमने क्या किया, अंजीर ले लिए हैं। आपको एक बार में इतने अंजीर का इस्तेमाल नहीं करना है। अंजीर जो है थोड़े से महंगे होते हैं दोस्तों, लेकिन आपके शरीर के लिए हर तरह से फ़ायदेमंद होते हैं। और जिनको ये शिकायत है, कब्जी वगैरह की शिकायत है या फिर बवासीर की शिकायत है ना, उनके लिए भी ये रामबाण होता है दोस्तों। अगर आप इसका इस्तेमाल बताए गए तरीके से करेंगे ना, तो आपकी जो पेट की समस्या है ना, वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। साथ के साथ जो बवासीर से आप परेशान हैं वो भी बिल्कुल आसानी से चली जाएगी दोस्तों। इसको आपको कैसे इस्तेमाल करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। आपको ले लेने हैं दो अंजीर। दो अंजीर को आप रात के समय पानी में भिगोकर छोड़ दें। एक गिलास आधा गिलास पानी लें, उसके अंदर दो अंजीर डालकर आप भीगने के लिए छोड़ दें। सुबह आप देखेंगे अंजीर जो है एकदम सॉफ्ट हो चुके होंगे और साथ के साथ ये फूल चुके होंगे। खाने के लिए अब ये तैयार है। आपको सिर्फ दो अंजीर का इस तरीके से रात को भिगोकर छोड़ देना है और सुबह आपको सेवन करना है। सूखे अंजीर आप खाते हैं ना तो वो इतना फ़ायदा आपको नहीं करेंगे। जो आपको समस्या है ना उसके लिए आप बताई गई जो ये रेमेडी है ना, इसका इस्तेमाल इसी तरीके से करना तो आपको सौ परसेंट लाभ मिलेगा दोस्तों। आपको डेढ़ महीना तक ये अपनानी है। जैसे आपने सुबह ये भीगे हुए अंजीर खा लिए, इसके साथ में आपको पानी पीना है खूब सारा। अगर आपको ये समस्या है ना तो आप पानी पीना, जिससे कि आपका पेट सही रहेगा, आपकी जो कब्ज की शिकायत है वो दूर हो जाएगी। सुबह अंजीर खाने के बाद में तुरंत ही आप दो अंजीर और भिगो कर रख दें दोस्तों एक गिलास पानी में, और उसका सेवन आपको शाम को करना है। शाम को जब आप खाना वाना खा लें, उसके बाद में जब आप सोने जा रहे हैं उससे एक आध घंटे पहले आप दो अंजीर को चबा चबा कर खाएं, भीगे हुए अंजीर को। ऊपर से आप पानी पी लें। जब सुबह के टाइम आप अंजीर खाएंगे ना तो ये आपको खाने हैं खाली पेट सुबह। जब आप फ्रेश व्रेश हो लें उसके बाद में आप ये अंजीर खाएं। अंजीर खाने के बाद में अभी सर्दियों का मौसम है ना, तो आपको पानी पीना है इसके ऊपर, तो आप हल्का गुनगुना, बिल्कुल जैसे गर्मियों में नॉर्मल पानी होता है ना, उस तरह का पानी लेकर आप कम से कम आधा लीटर पानी ज़रूर पिए जब भी आप अंजीर खा रहे हैं सुबह उठकर। शाम को पानी अगर कम पिएंगे तो चलेगा, कोई बात नहीं है। और कब्ज को हटाने के लिए दिन भर आपको पानी का अच्छे से सेवन करना है दोस्तों। इसके बाद में दूसरी रेमेडी जो है हमारी, वो किशमिश के साथ मैं आपको बता रही हूँ। किशमिश जो होती है प्राइस वाइज भी ज़्यादा महंगी नहीं होती है दोस्तों, और आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद होती है। अगर किसी को कब्ज की शिकायत है या फिर बवासीर की शिकायत है ना, तो आप इस रेमेडी को ज़रूर अपना कर देखना, आपको बेहद लाभ होएगा। आपको डेली कम से कम 20 किशमिश का सेवन करना है। आपको यहाँ पे मैं पूरे तरीके बताऊंगी किस तरह से आपको लेना है। ऐसे ही नहीं कि आपने उठाया और किशमिश खा लिया। सूखी किशमिश या कोई भी ड्राई फ्रूट खाते हैं तो उतना फ़ायदा नहीं करता है आपको। तो किशमिश को भी आपको शाम को सेम तरीके से, इस तरीके से आप 20 किशमिश ले ले गिनकर, और इस तरीके से अगर आप अपनी मुट्ठी से भरकर लेते हैं ना, तो आपकी मुट्ठी में दिखनी नहीं चाहिए बाहर, अंदर जितनी किशमिश आ जाएगी बस वो जो मेजरमेंट है ना एकदम परफेक्ट है दोस्तों। आप देखेंगे किशमिश का बड़ा साइज रहेगा तो 15-17 किशमिश आएगी और छोटे साइज की रहेंगे तो 20 किशमिश। बस इतनी किशमिश का ही आपको यहाँ पे इस्तेमाल करना है। भिगो कर रख देंगे, सुबह अच्छे से फूल कर सॉफ्ट हो जाएंगी और सुबह आपको जो ये पानी है ना इसका ये पी लेना है और उसके बाद में आप इस तरीके से इसको तैयार करना जैसे मैं आगे बता रही हूँ। इस किशमिश को आप चाहें, आपके पास टाइम नहीं है तो आप ग्राइंडर जार में डालकर इनका बारीक पेस्ट बना लें, पानी समेत भी आप डाल सकते हो और इस तरीके से अकेली किशमिश को भी आप ग्राइंडर जार में पीस कर निकाल सकते हो। लेकिन ऐसे नहीं कि आपने इनको खा लिया ऊपर से पानी नहीं। जो तरीका आपको बता रही हूँ ना यही अपनाना आप एकदम बेस्ट है बवासीर के लिए दोस्तों। किशमिश को हम पूरी तरह से बारीक कर लेंगे। यहाँ पे मैंने तो इसको इसी तरीके से बारीक कर लिया है, आप इतना तोड़ सकते हैं इसको, नहीं तो आप ग्राइंडर जार में भी इसको पीस सकते हैं। बस अब ऐसा करने के बाद में क्या करना है, आपको ले लेना है एक लीटर पानी। एक लीटर पानी आपको लेना होगा। मैंने इसमें किशमिश का पानी ही वापस डाल लिया है, अलग से निकाल दिया था। आप चाहें तो पी सकते हैं उसको और दूसरा पानी भी इस्तेमाल कर सकते हो इसके साथ में। एक लीटर पानी लेने के बाद में और जितनी भी आपके पास ये किशमिश है ना पंद्रह बीस, इनको इसके अंदर डाल देना है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ये जो पानी है ना हल्का सा मिठास आ जाएगा इसमें, पीने में भी अच्छा लगेगा आपको और ये फ़ायदा भी बहुत देगा आपको इस बीमारी के लिए दोस्तों। एक लीटर पानी आपको ले लेना है। अभी सर्दियों का मौसम है तो हल्का गुनगुना पानी आप ले सकते हैं, नहीं तो नॉर्मल पानी का इस्तेमाल करें आप, बेस्ट है। बस आपको ये पानी पीना है। पीना कब है? सुबह खाली पेट होने के बाद में। जैसे आप उठेंगे, फ्रेश वगैरह हो लेंगे, उसके बाद में आप इसे पिए। एक लीटर पानी एक बार में पीना सुबह सुबह मुश्किल होता है, तो आप क्या करें, इसमें से आपको डेढ़ गिलास दो गिलास बाई उतना आप पी लें और बचा हुआ पानी आप आधे एक घंटे के बाद में पी सकते हैं, यानी दो घंटे के अंदर आपको ये पूरा पानी फिनिश करना है। जो किशमिश के स्लाइस हैं ये भी आपको खा लेने हैं और साथ में पूरा पानी भी आपको पी लेना है दोस्तों। इसके बाद में आप कौन सा भी दोनों में से एक तरीका अपना सकते हो, अंजीर वाला या किशमिश वाला। अब इसके बाद में एक तरीका आपको और बता रही हूँ, ये आपको सिर्फ सप्ताह में दो बार करना है दोस्तों, ज़्यादा नहीं।
आपको लेना है एप्पल साइडर विनेगर। अगर आपके पास है तो आप ले ले, लाने की ज़रूरत नहीं है। आप अकेली किशमिश और अंजीर के साथ में भी ये उपाय कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि सारी चीज़ें आपको लेनी ज़रूरी है, नहीं। अगर है आपके पास ना तो आप सप्ताह में दो बार ज़रूर ले लें इसको। दो चम्मच apple cider vinegar. Apple cider vinegar की जो मात्रा होती है ना दोस्तों, आपको सीमित मात्रा में लेना होता है, बहुत ज़्यादा आप नहीं ले सकते हैं। एक गिलास पानी में डालकर पीना है। साथ के साथ थोड़ा सा एप्पल साइडर विनेगर आप इस तरीके से रुई पे लगाकर और बवासीर पे लगाना दोस्तों, बवासीर वाली जगह पे आप लगाएंगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। इससे हो सकता है एक बार आपको हल्का सा ऐसे लगेगा, हल्की सी जलन हो सकती है, लेकिन तुरंत ही वो जलन है ना दोस्तों शांत हो जाएगी। जितनी भी बवासीर के ऊपर जो खुजली आती है, दर्द होता है, उसमें आपको तुरंत राहत मिलेगी। और ये जो पानी है इसमें हमने दो चम्मच एप्पल साइडर विनेगर डाला है, इसको अच्छे से मिक्स करके आप पी सकते हैं। ये आप दिन में कभी भी पी सकते हैं, खाली पेट या फिर आप खाना खाने के बाद में। ऐसा नहीं है कि आपको सुबह ही लेना है, कभी भी ले सकते हैं, शाम के टाइम भी आप ले सकते हैं पाँच छः बजे के आसपास में। अब जिनके पास एप्पल साइडर विनेगर नहीं है तो बवासीर पे लगाने के लिए दोस्तों, अगर आपके पास ऑलिव ऑयल यानी आपके पास जैतून का तेल होना तो उसको भी आप लगा सकते हैं बवासीर के ऊपर। हल्का सा आप कॉटन बॉल पे ले लें और जलन वाली जहाँ पे दर्द हो रहा है ना बहुत ज़्यादा, बवासीर दुखती बहुत ज़्यादा है दोस्तों, तो उस पर आप लगा सकते हैं इस तरीके से। थोड़ा सा ऑयल लेकर आप हल्के हल्के हाथों से लगा लें, आपको तुरंत राहत मिलेगी। तो ये थी हमारी आज की बवासीर के लिए बहुत ही बेहतरीन सी रेमेडी दोस्तों। अगर आपको पसंद आई हो ना तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिल सके। और आपके पास भी अगर कोई ऐसी यूज़फुल रेमेडी है ना तो प्लीज़ कमेंट में लिखकर ज़रूर बताना ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिल सके, क्योंकि ये समस्याएं बहुत ज़्यादा परेशान करती है, बहुत ज़्यादा दर्दनाक होती हैं दोस्तों। तो आप ज़रूर कमेंट करके बताना अगर आपके पास भी ऐसा कोई उपाय है तो। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।